Gramophone आज के ज़माने में बहुत कम लोग इस्तेमाल करते हैं या न के बराबर इस्तेमाल करते हैं। लेकिन एक ज़माने में संगीत सुनने के लिए Gramophone का ही इस्तेमाल किया जाता था। Gramophone से पहले प्रदेश फोन, ऑटोग्राफ, पलियोफोन को बनाया गया था। फोनोटोग्राफ। कोई भी आविष्कार बस एक आइडिया को लेकर शुरू होता है, Gramophone के साथ भी ऐसा ही हुआ है। फोनोटोग्राफ ही एक ऐसा डिवाइस माना जाता है जो दुनिया के आवाज़ों को music को रिकॉर्ड करने वाला पहला डिवाइस था। फोनोटोग्राफ को फ्रेंच के आविष्कारक Martinville Edouard Leon Scott de Martinville ने आविष्कार किया था। इस डिवाइस को अठारह सौ सत्तावन में पेटेंट किया गया था। इस डिवाइस में सिर्फ रिकॉर्ड करने का ऑप्शन था, बस इन रिकॉर्डिंग सुनने का कोई ऑप्शन नहीं था। किसी को नहीं मालूम था उन रिकॉर्डिंग्स में क्या है, लेकिन 2008 में मॉडर्न टेक्नोलॉजी के साथ उन रिकॉर्डिंग्स को सुना गया था। इस डिवाइस में साउंड डायाफ्राम से ट्रैवल होकर ब्रिस्टल ब्रिसल तक पहुंचता था। ब्रिस्टल एक वाइट पेपर से जुड़ा हुआ होता था। ये वाइट पेपर एक सिलेंडर आकार में लिपटा हुआ होता था। जब सिलेंडर को घुमाया जाता तो उसके साथ पेपर शीट भी घूमता था। पेपर शीट को लगा हुआ stylus आवाज को पेपर पर निशान के रूप में बना था था। इस आविष्कार से स्कॉट स्कॉट को कोई फायदा नहीं पहुंचा, कोई पैसे नहीं कमाए, लेकिन स्कॉट के आविष्कार से बाद में आने वाले लोगों को सहूलत बन गई थी। पलियोफोन पलियोफोन फोनोटोग्राफ में आवाज को रिकॉर्ड करने के बाद सुनने का ऑप्शन न होने के कारण चार्ल्स क्रॉस चार्ल्स क्रॉस नाम के आविष्कारक ने एक ऐसे डिवाइस को बनाने का सोचा जिसमें आवाज को रिकॉर्ड करने के बाद सुन भी सके। इस डिवाइस को क्रॉस ने बनाया तो नहीं था, लेकिन उनकी एक थ्योरी थी जिससे आवाज को सुना भी जा सकता था। अपने इस डिवाइस को चार्ल्स ने पलियोफोन नाम रखा था। थॉमस अल्वा एडिसन। पहले किए गए आविष्कार की मदद से थॉमस अल्वा एडिसन ने 1877 में एक ऐसा डिवाइस को बनाया जिसके जरिए आवाज रिकॉर्ड कर सकते थे और सुन भी सकते थे। एडिसन ने इस डिवाइस को फोनोग्राफ नाम रखा था। एडिसन ने इस डिवाइस को टेलीग्राफ और टेलीफोन के आवाज़ों को रिकॉर्ड करने के लिए बनाया था।
एडिसन ने अपने आविष्कार को tin foil paper, diaphragm, cylinder, stylus के ज़रिए बनाया था। जब डियफ्रेम के पास आवाज़ की जाती तो साथ ही साथ सिलेंडर को घुमाया जाता था। इस सिलेंडर के ऊपर टिन फॉइल लपेटा हुआ होता था। आवाज़ की विब्रेशंस की वजह से स्टाइल्स टिन फॉइल पेपर पर निशान लगता था। ये एक बेसिक तरीका है आवाज़ को रिकॉर्ड करने के लिए। जब रिकॉर्ड की गई आवाज़ सुनना होता तो वही प्रोसीजर को रिवर्स फॉलो करते थे। बस फ़र्क इतना था इस बार स्टाइल्स के विब्रेशंस की वजह से दियफ्रेम आवाज़ को रिप्रोड्यूस करता था। एडिसन ने उस वक्त Disc से सिलेंडर वाले शेप को बेहतर डिवाइस समझा। 1877 में पहली बार थॉमस एडिसन ने फोनोग्राफ का आविष्कार किया था। साल 1880 में अलेक्जेंडर ग्राहम बेल के वोल्टा लेबोरेटरी में पहले वाले फोनोग्राफ में बदलाव करके ग्राफोफोने को बनाया गया था। साल अठारह सौ चौरानवे में एमिली बर्लिनर एमिल बर्लिनर नाम के आविष्कारक ने सिलेंडर शेप कार्डबोर्ड को फ्लैट Disc के रूप में बदल दिया था। बर्लिनर ने ही Disc रिकॉर्ड प्लेयर्स के लिए Gramophone नाम को रखा था। उस वक्त से Gramophone नाम हर जगह इस्तेमाल शुरू होने लगा था। महान वैज्ञानिक थॉमस एडिसन ने कई ऐसे आविष्कार किए जिनसे दुनिया की सूरत बदल गई। 1877 में आज ही के दिन दुनिया के सामने फोनोग्राफ को एडिसन ने पेश किया था। यह एक ऐसी डिवाइस थी जिसमें किसी की आवाज़ को रिकॉर्ड करके उसे सुना जा सकता था। इस खोज ने कम्युनिकेशन इंडस्ट्री में क्रांतिकारी बदलाव को एक दिशा दी। फोनोग्राफ में एडिसन ने दो सुइयों का इस्तेमाल किया था, जिसमें से एक को आवाज़ रिकॉर्ड करने और दूसरी को प्ले करने के उपयोग में लाया जाता था। एडिसन एक माउथपीस में बोलते जिसे रिकॉर्डिंग वाली सुई के माध्यम से एक बेलनाकार चीज़ में रिकॉर्ड कर लिया जाता था। धीरे धीरे फोनोग्राफ और विकसित हुआ और इसका इस्तेमाल music डिवाइस के तौर पर किया जाने लगा। बाद में कुछ वैज्ञानिकों ने सिक्के से चलने वाला फोनोग्राफ बनाया, जिसमें सिक्का डालकर संगीत सुना जा सकता था। सबसे पहले क्या रिकॉर्ड हुआ? थॉमस अल्वा एडिसन ने सबसे पहले मेरा हेड के लिटिल लैम्ब कहकर रिकॉर्ड किया। अपने बोले गए इन शब्दों को सुनकर एडिसन खुश हो गए। इस मशीन को बेचने के लिए एडिसन ने एडिसन स्पीकिंग फोनोग्राफ कंपनी बनाई।
एडिसन ने यह भी कहा कि इस डिवाइस का इस्तेमाल लेटर राइटिंग, दृष्टिबाधितों के लिए किताब को रिकॉर्ड करने, बोलने वाली घड़ी बनाने और music बॉक्स के रूप में किया जा सकता है। समय के साथ साथ एडिसन के लगभग सभी सुझावों को इस्तेमाल में लाया भी गया। प्रथम विश्व युद्ध में भी एडिसन की बनाए इस डिवाइस का इस्तेमाल किया गया। कई आर्मी यूनिट्स ने 60 डॉलर की मोटी रकम चुकाकर इसे खरीदा। सैनिकों ने इसका इस्तेमाल युद्ध के दौरान खुद को रिलैक्स रखने और जोश भरने के लिए किया। Gramophone का आविष्कार। अमेरिका के महान आविष्कारक टॉमस अल्वा एडिसन का नाम हम सभी ने सुना है। वे बहुत से महत्वपूर्ण आविष्कार कर चुके थे। एक दिन उनके मन में विचार उठा कि क्या ध्वनि तरंगों को किसी नर्म प्लास्टिक पर इस प्रकार अंकित किया जा सकता है कि उन्हें पुनः उसी रूप में सुना जा सके। यह विचार उनके दिमाग में सहसा उस समय उत्पन्न हुआ, जब वे अपनी प्रयोगशाला में तार संकेतों के लिए एक रिकॉर्डिंग मशीन बनाने में जटे हुए थे। इस मशीन में एक मोम का सिलेंडर था, जिसमें एक सुई मोर्स कोड के बिंदुओं और डैशों को अंकित करती जाती थी। एक दिन जब वे इस पर कार्य करते समय अपने एक सहायक से बात कर रहे थे, तो सहायक के मन से बात करते समय जो आवाज निकली, उसके कंपन से सुई हिल गई और एडिसन की अंगुली में जा चुभी। बस एडिसन के दिमाग में उक्त विचार खींच गया कि अगर मनुष्य की आवाज द्वारा उत्पन्न प्रेरित कंपन इतने शक्तिशाली हैं कि सही को हिला सकते हैं और चिन्ह अंकित कर सकते हैं, तो किसी उपयुक्त पटल पर ध्वनि को अंकित कर, फिर इस प्रक्रिया को उलटकर और चिन्हों पर सुई चलाकर ध्वनि को पुनः उत्पन्न किया जा सकता है। एडिसन के दिमाग में एक मशीन का जो रूप उभरा, उसने उसका एक खाका खींचकर अपने सहयोगियों से उसे तुरंत तैयार करवाया। वैसे बुनियादी तौर पर यह एक बहुत सरल सीधा विचार था, परंतु इसे वास्तविक रूप देने में एडिसन को कई वर्ष लग गए। शुरू में पीतल का एक सिलेंडर लिया गया था, जिसे एक तिरछे स्पिंडल पर लगाया गया। इसे घुमाने के लिए एक हैंडल लगाया गया। सिलेंडर के पिवट धरी पर एक प्रकार का कान का छिद्र था, जिसमें पर्दे के तौर पर एक पार्चमेंट का टुकड़ा लगाया गया था। एडिसन ने एक नरम टीन की पन्नी सिलेंडर पर लपेट दी और हैंडल से उसे घुमाना शुरू किया। फिर सही को पन्नी पर स्पर्श कराकर बोलना शुरू किया। यह एक बालगीत था, Mary had a little lamb, its fleece was white as snow.
उसके बाद सुई को उसने पुनः शुरू से अंकित चिन्हों पर लगाकर हैंडल घुमाया तो उसमें से धीमी किंतु स्पष्ट ध्वनि निकली। एडिसन इस प्रयोग से फूला न समाया। यही Gramophone के रिकॉर्ड का प्रथम सरल रूप था। अगर हम किसी रिकॉर्ड को ध्यान से देखें तो हमें उस पर टेढ़ी मेढ़ी नालियाँ सी दिखाई देंगी। इन नालियों में कहीं ज़्यादा और कहीं कम गहराई भी नजर आएगी। जब भारी आवाज़ रिकॉर्ड की जाती है तो इन नालियों का टेढ़ा मेढ़ापन अधिक होता है और हल्की आवाज़ की रिकॉर्डिंग में कम। अर्थात आवाज़ के कम ज़्यादा कंपन के साथ नालियाँ भी उसी तरह का रूप लेती जाती हैं। जब ध्वनि भारी होती है तो हवा के अण एक दूसरे से अधिक तेजी से टकराते हैं और वे ध्वनि अंकित करने वाले डायफ्राम पर अधिक बल से टकराते हैं। इस प्रकार सही अधिक चौड़ाई में या आयाम में चलती है। इस तरह तरंगों का आयाम एम्पलीट्यूड एक तरंग की ऊंचाई और निचाई के मध्य की दरी ध्वनि के भारी या हल्केपन से तय होती है। अधिक आयाम का अर्थ है तेज ध्वनि और कम आयाम का अर्थ है मंद ध्वनि। जब ध्वनि अंकित करने के बाद बने रिकॉर्ड पर सुई रखकर इसे घुमाया जाता है तो सुई नालियों के बीच में चलती है। नाली के टेढ़े मेढ़े मार्ग पर सुई की नोक जल्दी जल्दी कंपन करती है और डायफ्राम पर भी उसी तरह का कंपन होता है, जिससे मूल ध्वनि पैदा हो जाती है। रिकॉर्डर में एक मास्टर रिकॉर्ड बन जाने के बाद वैसी ही हजारों प्रतियां बना ली जाती हैं। नकल रिकॉर्ड बनाने के लिए पहले एक मोल्ड या फर्मा बनाया जाता है, जो मूल रिकॉर्ड की नालियां उल्टे रूप में नकल कर लेता है। उसके बाद इस सांचे को प्लास्टिक में दबाकर मूल रिकॉर्ड की आवश्यकतानुसार प्रतियां तैयार की जा सकती हैं। आज रिकॉर्डिंग और ध्वनि के पुनरुत्पादन में बहुत विकास हो चुका है। इस विकास में माइक और एम्पलीफायर के आविष्कार ने विशेष सहायता दी है। अब मशीनी पुनरुत्पादन प्रणाली का स्थान विद्युत पिकअप प्रणाली ने ले लिया है। एडिसन के सिलेंडर के स्थान पर चपटी गोल Disc पर ध्वनि अंकन की विधि खोजने वाले जर्मन अमरीकी आविष्कारक एमिल बर्लिनर ने जब अठारह सौ अट्ठानवे में Gramophone कंपनी की स्थापना की तो रिकॉर्ड बजाने वाले उपकरण का नाम Gramophone पड़ गया।
आज भी Gramophone के मूल सिद्धांतों में कोई परिवर्तन नहीं हुआ। अब तो Long Play और स्टीरियो रिकॉर्ड भी विकसित हो चुके हैं। Long Play रिकॉर्ड पर पाँच छह गाने एक तरफ आसानी से आ जाते हैं। स्टीरियो रिकॉर्ड ध्वनि और साजों की आवाज़ को हबह गहराई के साथ स्पष्ट कर पुनरुत्पादित करते हैं। अब तो ऐसे रिकॉर्ड प्लेयर और रेडियोग्राम बन गए हैं, जिनमें कई रिकॉर्ड एक साथ लगा दिए जाते हैं। ये रिकॉर्ड अपने आप बदलते और बजते जाते हैं। बड़े बड़े रेस्तराओं और मनोरंजन स्थलों पर एक विशेष प्रकार का रेडियोग्राम लगा होता है। इसके सामने गीतों की एक सूची होती है। हर गीत के सामने एक बटन लगा होता है। सूची में से अपनी पसंद का गीत चुनकर एकता में 25 या 50 पैसे का सिक्का डालकर गीत के सामने लगे बटन को दबा दिया जाता है तो वही गीत रेडियोग्राम पर बजने लगता है। Vinyl रिकॉर्ड प्लेयर को टेबल भी कहा जाता है। इसमें Long Play रिकॉर्ड और शॉर्ट प्ले रिकॉर्ड साथ में एक्सटेंडेड प्ले रिकॉर्ड बजाया जाता है। Long Play record 12 inch size का होता है और एक्सटेंडेड प्ले अथवा शॉर्ट प्ले रिकॉर्ड 7 इंच का होता है। रिकॉर्ड को सुनने के लिए आधुनिक समय में मुख्यतः दो तरह की cartridge इस प्रयोग में लाई जाती है, ceramic और magnetic. Vinyl रिकॉर्ड का प्रयोग आधुनिक समय में भले ही बहुत कम हो गया हो, लेकिन इसकी साउंड क्वालिटी आज की सर्वोत्तम मानी जाती है, क्योंकि इसमें शुद्ध Analogue क्वालिटी की ध्वनि प्रसारित होती है।
I still visited Paradiso Perduto every.